वंदे मातरम युवा साथियों, विशेषकर ऐसे युवा जो कॉलेज में अध्ययनरत है या कक्षा ग्यारहवीं बारहवीं से अतिरिक्त क्लास के जो भी स्टूडेंट है, चाहे राजस्थान में हो या राजस्थान के बाहर की शिक्षण संस्थानों में हो, उनके लिए उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत छात्रवृत्ति पोर्टल पे जो ऑनलाइन फॉर्म भरने का प्रोसेस है वो शुरू होने जा रहा है। इसके लिए विस्तृत दिशा निर्देश है वो जारी हो चुके हैं। राजस्थान सरकार सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग की तरफ से एक महत्वपूर्ण आदेश है दिनांक आठ नौ दो हज़ार तेईस का, और जिसमें लिखा हुआ है कि शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में राजस्थान के मूल निवासी छात्र छात्राओं के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अतिरिक्त पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग जिसमें पूर्व में विशेष पिछड़ा वर्ग जिसको कहा गया था, या अन्य पिछड़ा वर्ग, आर्थिक पिछड़ा वर्ग और विमुक्त विमुक्त घुमंतु और अर्ध घुमंतु समुदाय, मिरासी एवं भिस्ती समुदाय और मुख्यमंत्री सर्वजन उच्च शिक्षा उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजनाओं में राज्य की राजकीय निजी मान्यता प्राप्त शिक्षण संस्थानों एवं राज्य के बाहर संचालित राष्ट्रीय स्तर की राजकीय शिक्षण संस्थानों के पाठ्यक्रमों में प्रवेशित या अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए, यानी इन समुदायों के जैसे एस टी एस सी है, इसके अलावा ओ बी सी है, अन्य या E W E W S है या विशेष घुमंतु अर्ध घुमंतु जो डी एन टी श्रेणी के जो भी स्टूडेंट्स है, चाहे वो राजकीय संस्थानों में हो या निजी संस्थानों में, कॉलेजों में हो, विशेषकर ये कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए है। और अगर राज्य के बाहर की राष्ट्रीय स्तर की अगर कोई शिक्षण संस्थान है उसमें भी अगर प्रवेश लिया है या पहले से अध्ययनरत है तो उनके लिए जो फॉर्म है वो शुरू हो चुके हैं या होने जा रहे हैं, जिसका वेब पोर्टल है W W S J M S N O W dot Rajasthan dot G O dot in scholarship, यानी एस एस ओ पोर्टल पर जाकर के आपको scholarship S J E F A वो इससे लॉगिन करना है, या एक मोबाइल ऐप है S J J E D applications के माध्यम से ONLINEआवेदन करना है। और इसमें कक्षा ग्यारह बारह के अतिरिक्त, क्योंकि कक्षा ग्यारह बारह में जो भी विद्यार्थी रेगुलर अध्ययनरत है उनके लिए विद्यालय स्तर से जो पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के फॉर्म भरे जा रहे हैं और उसकी भी तारीख अभी भी शुरू है, कभी पहले से यानी जुलाई से फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो वो तो एक अलग प्रोसेस है और विद्यालय स्तर पे है। ये विद्यालय को इस जो भी स्टूडेंट है उनको खुद को करना पड़ेगा। और ग्यारहवीं बारहवीं के अतिरिक्त जो भी स्टूडेंट्स है, जो कॉलेज के स्टूडेंट है, किसी भी संस्थान में है, उनके लिए दो ऑप्शन या तारीख दी हुई है। पहला तो है कि संस्थानों द्वारा ऑनलाइन पंजीयन या अद्यतीकरण यानी अपडेट के लिए तारीख निर्धारित की गई है। उसके बाद में स्टूडेंट्स के लिए तारीख निर्धारित की गई है, किस तारीख से उनको क्या क्या काम करना है। तो सबसे पहले तो है क्रम संख्या एक में कि उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना अंतर्गत छात्रवृत्ति पोर्टल पर शिक्षण संस्थानों द्वारा नवीन पंजीयन करवाने, यानी जो भी कॉलेज वगैरह है, जैसे बीएड कॉलेज वगैरह या रेगुलर कॉलेज, डिग्री कॉलेज वगैरह है, उनका खुद का रजिस्ट्रेशन होगा और पूर्व में अगर पंजीकृत है तो उनकी मान्यता और पाठ्यक्रम के अनुसार फीस स्ट्रक्चर है वो अपडेट करना पड़ेगा। उनके लिए टाइम है आठ सितंबर से इकतीस अक्टूबर तक का टाइम पीरियड है।
और उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत छात्रवृत्ति पोर्टल पर विद्यार्थियों के द्वारा ऑनलाइन पंजीयन और आवेदन, कक्षा ग्यारह बारह के अतिरिक्त जो भी आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए पंद्रह या सोलह, इसमें जैसे थोड़ा सा क्लियर नहीं है लेकिन पंद्रह या सोलह सितंबर से ये फॉर्म शुरू हो जाएंगे और पंद्रह या सोलह नवंबर तक दो हज़ार तेईस तक फॉर्म रहेंगे, यानी दो महीने का पर्याप्त टाइम दिया हुआ है। इसमें कौन कौन आवेदन कर सकते हैं, क्या क्या योग्यता रहेगी, सारी डिटेल्स इसमें बताई गई है। तो छात्रवृत्ति पोर्टल पर नवीन शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजनाओं में ONLINEआवेदन करने हेतु जो भी दिशा निर्देश है उसमें पहला तो है आय सीमा, एस सी एस टी अति पिछड़ा वर्ग जो पूर्व में एस बी सी कहा जाता था, और डॉक्टर अंबेडकर आर्थिक पिछड़ा वर्ग ई बी सी तथा अन्य पिछड़ा वर्ग ओ बी सी, विमुक्त घुमंतु और अर्ध घुमंतु डी एन टी और मिरासी और बिस्ती समुदाय के जो भी उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के लिए दो लाख पचास हज़ार रुपये वार्षिक आय तक सीमा वाले जो भी परिवार है उनके विद्यार्थी आवेदन कर सकते हैं, यानी उनकी आय दो लाख पचास हज़ार से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा डॉक्टर अंबेडकर आर्थिक पिछड़ा वर्ग ई बी सी और अन्य पिछड़ा वर्ग ओ बी सी और डॉक्टर अंबेडकर विमुक्त घुमंतु अर्ध घुमंतु डी एन टी श्रेणी में निम्नलिखित सत्रह श्रेणी के विद्यार्थी आवेदन कर सकेंगे। यानी जैसे इसमें ई बी सी वगैरह में सभी नहीं कर पाएंगे या ओ बी सी में सभी नहीं कर पाएंगे। ओ बी सी में कुछ विशेष सत्रह श्रेणियां हैं जो कि जैसे ग्यारहवीं बारहवीं में भी अगर आप देखेंगे तो विद्यालय स्तर पर ओ बी सी में कुछ विशेष श्रेणी वाले स्टूडेंट ही स्कॉलरशिप का आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें भी सत्रह श्रेणी है, कौन कौन सी है, या तो बी पी एल कार्ड धारक कोई व्यक्ति है उसका पुत्र पुत्री है, या अंत्योदय कार्ड धारक के पुत्र पुत्री है, या स्टेट स्टेट बीपीएल कार्ड धारक का पुत्र पुत्री है, या अनाथ बालक बालिका है, या विधवा अगर स्वयं कोई महिला है, या विधवा की पुत्री या पुत्र है, यानी ऐसे स्टूडेंट जिनके पिताजी नहीं है तो उनके माता जो विधवा होगी तो उनके पुत्र पुत्र, या तलाकशुदा महिला स्वयं है या उसके पुत्र वगैरह है, पुत्री है, या विशेष योग्यजन कोई भी है और ओबीसी का कैंडिडेट है। इसके अलावा विशेष योग्यजन की पुत्र या पुत्री अगर उसके माता पिता भी अगर विशेष योग्यजन है तो वो भी स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं। और ये सभी जिन्होंने गत परीक्षा में कम से कम साठ परसेंट अंक प्राप्त किए हो उन आवेदनों को प्राथमिकता दी जाएगी। दूसरा पॉइंट, अगला पॉइंट है कि मुख्यमंत्री सर्वजन उच्च शिक्षा उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना में पाँच लाख रुपए से कम आय वाले सभी जाति के परिवारों को के राष्ट्रीय स्तर के शिक्षण संस्थानों में जो विभाग द्वारा सूचीबद्ध किए जाएंगे उनमें अध्ययनरत विद्यार्थी ही आवेदन कर सकेंगे। तो ये तो हो गया इंपॉर्टेंट आय से संबंधित क्राइटेरिया। अब है फ्रीशिप कार्ड। फ्रीशिप कार्ड का एक अलग से ऑप्शन है या क्या है, तो अनुसूचित जाति एससी के, डॉक्टर अंबेडकर आर्थिक पिछड़ा वर्ग ईबीसी के और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के, तो डॉक्टर अंबेडकर विमुक्त घुमंतु अर्ध घुमंतु डीएनटी के लिए उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत आवेदन करने वाले विद्यार्थियों को संस्थान में प्रवेश के समय बिना अग्रिम शुल्क प्रवेश जमा कराए प्रवेश पाने के लिए, यानी उनको पहले से कोई अगर फीस जमा नहीं कराए और सीधा प्रवेश अगर लेना चाहे, सामान्य रूप से ये होता है कि फीस वो जमा कराए तो उसके बाद उसका पुनर्भरण होता है, लेकिन बिना फीस अग्रिम शुल्क जमा कराए उन विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति सुनिश्चितता हेतु फ्रीशिप कार्ड हेतु आवेदन किया जा सकता है। अब फ्रीशिप कार्ड क्या होगा? तो फ्रीशिप कार्ड को संबंधित शिक्षण संस्थान द्वारा स्वीकार किए जाने पर विद्यार्थी को फ्रीशिप कार्ड छात्रवृत्ति आवेदन के रूप में स्वतः परिवर्तित होकर शिक्षण संस्था के स्तर पर प्रदर्शित होगा। तो ये भी एक ऑप्शन है। इसके अलावा आवेदन की प्रक्रिया क्या रहेगी? तो सभी विद्यार्थी ऑनलाइन स्वयं आवेदन करना है, यानी ग्यारहवीं बारहवीं का जो भी स्कॉलरशिप का उत्तर मैट्रिक का आवेदन है वो विद्यालय स्तर पर होता है। इसमें कॉलेज जो भी स्टूडेंट है वो अपने खुद को खुद की एस ओ I D से ये भी ध्यान रखें। कई बार गलती ये होती है कि जो ई मित्र वाला होता है उसकी S O I D से फॉर्म भर देते हैं। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि विद्यार्थी स्वयं की S O I D से, जिसमें विद्यार्थी का आधार भी लिंक हो, के माध्यम से ही आवेदन कर सकने करेंगे। और कृपया आवेदन की समस्त प्रविष्टियों को पूर्ण जांच और संतुष्टि के उपरांत ही आवेदन फाइनल फाइनल सबमिट किया जाए। इसमें सबसे जो बड़ी दिक्कत होती है कि जैसे पिछली बार भी कुछ स्टूडेंट के साथ हुआ था कि उन्होंने ई मित्र पे फॉर्म भरवाया और ई मित्र ने वाले में जो भी था उसने खुद की S S I D से फॉर्म भर दिया और वो फॉर्म कॉलेज तक पहुंच ही नहीं पाए और उनको किसी तरह का कोई भी फ़ायदा नहीं मिला। तो ये विशेष ध्यान रखना है कि आपको जो भी फॉर्म है वो स्वयं की S S I D से और उसमें भी आधार है वो लिंक होना चाहिए। और एक बार आवेदन सबमिट करने के बाद में उसमें कोई संशोधन नहीं होगा, तो अच्छी तरह से ध्यान से चेक करने के बाद ही फाइनल सबमिट करें। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जनाधार आईडी और आधार नंबर के अभाव में विद्यार्थी की छात्रवृत्ति स्वीकृत नहीं की जा सकेगी। तो अपना जनाधार है वो अपडेट रखें, आधार अपडेट रखें और आधार जनाधार में कुछ भी मिसमैच है तो उसको पहले सही करवा लें और कोशिश करें कि आपका खुद का खाता हो और उस खाता भी जनाधार से और आधार से लिंक हो, ताकि आपको छात्रवृत्ति वगैरह में कोई समस्या नहीं आए। और सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में आवेदन करने के लिए विद्यार्थी को संबंधित शिक्षण संस्थान में उक्त सत्र के अंतर्गत प्रवेशित या अध्ययनरत होना अनिवार्य है, यानी इस सत्र में उसका एडमिशन होना जरूरी है। इसके अलावा छात्र छात्रा को अपने आवेदन में चालू मोबाइल नंबर और स्वयं की ईमेल आईडी अंकित करनी होगी। ये कोई भी फॉर्म आप भरें तो ये हमेशा ध्यान रखें कि अपना मोबाइल नंबर खुद का दें, खुद की ईमेल आईडी दें, ताकि जो भी कोई सूचना हो, अपडेट हो, उसमें जैसे मान लो आप फॉर्म भरे उसमें कुछ ऑब्जेक्शन आ जाता है तो वो भी आपको तुरंत सूचना मिल जाए। क्योंकि अगर दूसरे का मोबाइल दोगे या कोई ऐसा मोबाइल नंबर दोगे जो बंद होगा, उस पर इनकमिंग सुविधा नहीं होगी, तो आपको समय पर जानकारी नहीं मिलेगी और आपका फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये विशेष ध्यान रखें, चाहे किसी भी भर्ती का या किसी भी तरह का अगर ऑनलाइन फॉर्म भरें उसमें ईमेल आईडी स्वयं की और मोबाइल नंबर खुद का ही दें। अगले दस्तावेज कौन कौन से चाहिएंगे? तो छात्रवृत्ति योजना में आवेदन करने वाले विद्यार्थियों का अधिकांश दस्तावेज है, जैसे आय का विवरण है, मूल निवास है, जाति प्रमाण पत्र है, गत वर्ष की अंक तालिकाएं आदि जनाधार, राजी वॉल्ट या डिजी लॉकर से ऑनलाइन की जा सकती है। अगर वो सारी आपने राजी वॉल्ट वगैरह पर अगर आपने ऑनलाइन की हुई है तो आप सीधे वहाँ से इसको स्कैन कर सकते हैं या फैच कर सकते हैं। और साथ ही छात्रवृत्ति में आवेदन में वांछित सभी मूल दस्तावेज और फीस की रसीद को रंगीन स्कैन कर पोर्टल पर यथास्थान अपलोड किया जाना अनिवार्य होगा। यानी जो भी जैसे जहाँ भी आप शुल्क जमा करा तो शुल्क की जो भी राशि रसीद वगैरह है उसको रंगीन ही आपको स्कैन करना है और उसको आपको अपलोड करना है।
विद्यार्थी की आधारभूत सूचना और आय में परिवर्तन, जिससे नाम है, जाति, लिंग, आयु, पिता का नाम, माता का नाम, धर्म, बैंक खाता संख्या, मोबाइल नंबर, आवेदक के परिवार की समस्त स्रोत से वार्षिक आय आदि विवरण है वो जनाधार पोर्टल से ली जा रही है। तो आप अपना जनाधार है वो अपडेट रखें, जो भी सूचनाएं जनाधार में होगी वो आपके ऑटो फेच हो जाएगी। तो अगर आपके जनाधार में सूचना गलत होगी तो आपके समस्या आ जाएगी। और इसमें लिखा हुआ भी है कि विद्यार्थी के शैक्षणिक रिकॉर्ड और जनाधार पोर्टल पर उपलब्ध डाटा में कोई भिन्नता होने पर वास्तविक रिकॉर्ड के अनुसार जनाधार पोर्टल में अंकित सूचना में भी संशोधन करवाया जाना आवश्यक होगा। तो कोशिश करें कि आपको बाद में परेशान नहीं होना पड़े, पहले ही आप जनाधार पोर्टल पर अपनी सारी सूचनाएं अपडेट करवा लें, सही करवा लें। इसके बाद में बैंक विवरण, तो मैंने पहले बता दिया कि छात्रवृत्ति के लिए स्टूडेंट का स्वयं का खाता है वो होना जरूरी है, उसके खुद के खाते में ही हस्तांतरित होगी और वो खाता भी आधार से रिलेटेड हो, यानी आधार से लिंक हो, ताकि आपको डीबीटी के माध्यम से जमा हो जाए पैसा। और दूसरा, जनाधार में अनिवार्य रूप से वो बैंक अकाउंट है वो ऐड हो, तो अगर नहीं है तो आप ई मित्र पे जाकर के अपने खुद के जनाधार में लॉगिन करके अपना खुद के आगे अपना जो भी अकाउंट है वो आप ऐड करवा लें। और विद्यार्थी द्वारा ये सुनिश्चित किया जाना अनिवार्य है कि उसके द्वारा अंकित किया हुआ खाता है, पहला तो खाता हो कि बैंक खाता है वो आधार बेस्ड अकाउंट हो, यानी उसमें आधार अपडेट हो। दूसरा, छात्रवृत्ति आवेदन पत्र में प्राप्त जो भी खाता है उनके द्वारा अंकित किया जा रहा है वो बैंक नियमों के अनुसार केवाईसी स्वयं पूर्ण खाता हो, यानी उसकी केवाईसी की हुई हो, डॉक्यूमेंट कोई अधूरा नहीं हो, खाता फ्रीज वगैरह नहीं हो। अगला पॉइंट है कि छात्र छात्रा के खाते में लेन देन भी बैंक द्वारा निर्धारित समय समय अंतराल में हो और छात्र को प्राप्त होने वाली शुल्क प्रतिपूर्ति या छात्र छात्रवृत्ति की जो भी कुल धनराशि है वो छात्र छात्रा के जो भी खाते हैं उसमें ऑनलाइन जमा होगी, ट्रांसफर की जाएगी। और इसके लिए कोई ऐसी लिमिट निर्धारित नहीं होगी जिससे राशि धनराशि अंतरण संभव नहीं हो, यानी खाता है वो सामान्य खाता रखें, ऐसा लिमिट वाला कोई खाता नहीं रखें कि जिससे आपके मान लो एक हज़ार की लिमिट है और आपके पाँच हज़ार जमा हो रहे हैं और हो सके कि आपके वो खाते में पैसा आए ही नहीं। तो खाता सामान्य खाता हो, बंद नहीं हो, फ्रीज नहीं हो, उसमें समय समय पर लेन देन होता रहे। तो इसके अलावा खाता बैंक खाता जो बंद नहीं हो, अर्थात बैंक नियम के अनुसार न्यूनतम जो धरोहर राशि बैंक के खाते में जो एक हज़ार रुपये या निजी बैंक में पाँच हज़ार रुपये भुगतान के समय वो हो, तो कुल मिलाकर के आपका वर्किंग कंडीशन में खाता होना चाहिए। और यदि खाता माइनर है, यानी काफ़ी पहले खुलवाया हुआ है, तो आप उस खाते को वयस्क खाते में परिवर्तित कराएं, इसको अपडेट करवाएं। और छात्रवृत्ति की राशि जैसे पच्चीस हज़ार रुपये से ज़्यादा है तो बैंक को प्रार्थना पत्र प्रस्तुत कर वयस्क खाते में परिवर्तित किया जाए, क्योंकि जो भी माइनर खाता होगा उसमें एक लिमिट होगी, उससे ज़्यादा पैसे जमा नहीं होंगे। और अगर आपकी छात्रवृत्ति पच्चीस हज़ार आ रही है तो फिर आप वो जमा नहीं होगी। तो आप जो भी खाता है, क्योंकि आप जैसे कॉलेज में पढ़ रहे हैं तो वयस्क हो चुके हैं अठारह साल से ऊपर के, तो अपने जो भी अकाउंट है माइनर अकाउंट को आप जो भी वयस्क अकाउंट में है वो कन्वर्ट करवा लें। शुल्क संरचना कैसे होगी, तो शिक्षण संस्था जिसमें भी स्टूडेंट अध्ययनरत है वहाँ पे जो भी शुल्क है वो शुल्क का जो भी पेज है उस पर अंकित मद है, जिसमें पंजीकरण शुल्क है, नामांकन शुल्क है, एनरोलमेंट फीस वगैरह है, शिक्षण शुल्क है, खेलकूद शुल्क या यूनियन फीस, पुस्तकालय वगैरह की फीस, पत्रिका फीस, जो भी आपके विद्यालय या संस्थान में, कॉलेज में या संस्थान में फीस ले रही है, ली जा रही है, वो सभी जो फीस है वो छात्रवृत्ति के लिए दे होगी, यानी उनका योग करके आपको उस पोर्टल पर अंकित करना है, ताकि आपको जो भी फीस आप उस कॉलेज को अदा कर रहे हैं उसका पुनर्भुगतान आपके खाते में हो जाए। और जो भी इसमें पुनर्भरण उपलब्ध नहीं कराने की स्थिति में विद्यार्थियों को केवल अनुरक्षण भत्ता ही दिया होगा, अन्य फीस का पुनर्भरण नहीं संभव नहीं होगा। तो आपको जो भी फीस आप कॉलेज में जमा कराते हैं उस सारा विवरण है, आप जो भी फॉर्म भरें ऑनलाइन उसमें दें। शिक्षण संस्थान और पाठ्यक्रम का चयन है तो छात्रवृत्ति पोर्टल पर विद्यार्थी को शैक्षणिक संस्थान और पाठ्यक्रम का चयन ध्यानपूर्वक करना है। और यदि आपने गलत संस्थान का चयन कर लिया तो वो जो भी आपका फॉर्म है वो आगे जाकर संस्थान द्वारा रिजेक्ट कर लिया जाएगा, क्योंकि आपने गलत संस्था अगर सेलेक्ट कर ली तो वहाँ आपका नामांकन या इनरोलमेंट जो भी होगा वो होगा ही नहीं, उसकी डिटेल्स होगी नहीं और वो रिजेक्ट कर देंगे। तो इसके लिए विद्यार्थी स्वयं जिम्मेदार रहेगा। तो कोशिश बहुत ध्यान से फॉर्म भरें। और बायोमेट्रिक उपस्थिति के संबंध में भी निर्देश है कि विद्यार्थी द्वारा जो भी आपकी शिक्षण संस्थान है उसमें प्रथम बार अग्रेषित किए जाने के पश्चात ही विभाग द्वारा आवेदन का निस्तारण होने तक माह में कम से कम एक बार शिक्षण संस्थान में उपस्थित होकर छात्रवृत्ति पोर्टल पर आधार बेस्ड बायोमेट्रिक उपस्थिति दर्ज करना अनिवार्य है। इन्हें आपको समय समय पर जो भी आपका संस्थान है, कॉलेज वगैरह है, वहाँ जाकर के अपनी जो बायोमेट्रिक उपस्थिति है वो दर्ज करानी है, नहीं तो आपका जो भी फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा, अग्रेषित आगे नहीं होगा, यानी स्वीकृत किया जाना संभव नहीं होगा। अतः इस हेतु शिक्षण संस्थान द्वारा छात्रवृत्ति पोर्टल पर बायोमेट्रिक उपस्थिति डिवाइस को भी पंजीकृत कर किया जाना होगा। यानी जो शिक्षण संस्थाएं हैं वो अपने पास बायोमेट्रिक डिवाइस रखेंगी और जो भी स्टूडेंट है उनको समय समय पर कम से कम महीने में एक बार जाकर के अपनी उपस्थिति वहाँ दर्ज करानी है, तभी आपका जो ये फॉर्म वगैरह है वो आगे फॉरवर्ड होगा। शिक्षण संस्थान का जो भी पोर्टल पर प्रदर्शन है तो वो ये शिक्षण संस्थान के संबंध की बात है, कॉलेज वगैरह है, महाविद्यालय वगैरह है, वो अपने स्तर पे ये सारे काम कर लेंगे, वो विद्यार्थियों के लिए नहीं है। तो ये मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। आपको जो भी काम करना है मैं आपको वो बता देता हूँ कि जैसे उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत किसी भी अपात्र विद्यार्थी द्वारा गैर कानूनी ढंग से अगर छात्रवृत्ति का प्रयास किया जाता है तो आपको विभाग द्वारा या आपके खिलाफ में विधिक कार्रवाई हो सकती है शिक्षण संस्थान के विरुद्ध, और दोषी विद्यार्थी के विरुद्ध में एफआईआर वगैरह दर्ज करवाई जा सकती है। और उत्तर मैट्रिक छात्रवृत्ति से संबंधित जो भी जानकारी है उसके लिए आप जो राज्य सरकार की वेबसाइट है W W S J M S new dot Rajasthan dot in या S J E dot Rajasthan dot G O V dot in, जैसे मैं आपको ये बता दूं ये S J M S portal है, इस पर जा करके या इसका जो भी सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट की जो भी साइट है इस पर जा करके आप इसमें जानकारी है वो प्राप्त कर सकते हैं। तो ये तो महत्वपूर्ण अपडेट थी। इसमें जो सारी जैसे ये एस एम एस पोर्टल है, इसमें स्कॉलरशिप पोर्टल जैसे इसमें आप यहाँ क्लिक करेंगे तो स्कॉलरशिप पोर्टल है, यहाँ से आपको ये जो भी अपडेट होगी ये ऑर्डर वगैरह ये भी शो हो जाएंगे। और यहाँ आपको सीधा यहाँ से अगर आप एस एस ओ आपकी आईडी नहीं है तो पहले आपको एस एस ओ बनानी है आईडी, और अगर एस एस ओ आईडी है तो सीधा आपको यहाँ से एस एस ओ पर ले जाएगा, जहाँ से आपको लॉगिन करके आपको आगे का प्रोसेस करना है। तो ये आ, मैंने आपको डिटेल में बता दी। और अगर आवेदन में किसी तरह की कोई भी तकलीफ तकनीकी समस्या हो तो आप जिला कार्यालय जो भी है।
सामाजिक अधिकार विभाग का, वहाँ जाकर के आप सामाजिक न्याय अधिकार विभाग का वहाँ जाकर संपर्क कर सकते हैं, या ऑनलाइन भी इसकी जो भी वेबसाइट है एस जे इस साइट पे भी आप अपडेट है वो देख सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी स्कॉलरशिप से संबंधित। उत्तर मैट्रिक स्कॉलरशिप जो कॉलेज स्टूडेंट के लिए है, जिनमें विभिन्न जो कैटेगरी है उनके स्टूडेंट्स के लिए 15 सितंबर से ये शुरू हो जाएगी और 15 नवंबर तक आप अंतिम तारीख तक फॉर्म भर सकते हैं। तो इसी तरह की महत्वपूर्ण अपडेट जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। जो भी अपडेट होगा मैं समय समय पर इससे संबंधित जो भी वीडियो या कम्युनिटी टैब के माध्यम से आपको देता रहूँगा। तो चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।